हेलो फ्रेंड्स, NEET UG 2024 का एग्ज़ाम कंडक्ट होने के बाद काफ़ी ज़्यादा चौंकाने वाली खबरें सामने आ रही है। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ नीट यूजी के इतिहास में। नीट यूजी 2024 का एग्ज़ाम आप सभी को है पता है कि एनटीए कंडक्ट करवाती है और सक्सेसफुली कंडक्ट हो भी गया है, लेकिन होने के बाद अब जो चौंकाने वाली खबरें सामने आ रही है, तो आज मैं यही आपको बताने वाली हूँ नीट यूजी 2024 के एग्ज़ाम को लेकर क्या खबरें सामने आ रही है। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ, तो अब क्या पॉसिबिलिटी बनती है, अब क्या आपका हो सकता है नीट यूजी के एग्ज़ाम में, क्या इससे रिजल्ट पे कट ऑफ के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। तो आगे चलने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि नीट यूजी से रिलेटेड की हर टाइप की इन्फॉर्मेशन, चाहे official notice से रिलेटेड हो, रिजल्ट, कट ऑफ, काउंसलिंग से रिलेटेड की पल पल की अपडेट आपको इस चैनल के थ्रू प्रोवाइड करवाई जाएगी। अब गाइस देखिए, नीट में फिर से चौंकाने वाली खबर आ रही है। जो नीट यूजी का एग्जाम हुआ था, paper leak तो काफ़ी जगह हुआ, पेपर में फर्जीवाड़ा काफ़ी जगह हुआ, ये आप सभी ने सुन लिया होगा, ठीक है। सोशल मीडिया पर यही चल रहा है कि इस जगह फर्जीवाड़ा हो गया, कहीं बिहार पटना में हो गया, कहीं रांची में हुआ है, कहीं राजस्थान में हुआ है। तो काफ़ी जगह जो स्टूडेंट्स है पकड़े गए हैं, डमी स्टूडेंट्स भी पकड़े गए हैं और जो गैंग है वो भी सोल्वर गैंग, उनके भी सदस्य पकड़े गए हैं, ठीक है। अब गाइज हम बात करते हैं एक सबसे बड़ा जो मामला सामने आया है वो राजस्थान के सवाई माधोपुर से है। सवाई माधोपुर के अंदर जो सुपरिटेंडेंट थे उनने जो एग्ज़ाम पेपर था वो डिस्ट्रीब्यूशन ही गलत कर दिया। इंग्लिश मीडियम के बच्चों को हिंदी मीडियम का पेपर थमा दिया, हिंदी मीडियम के पेपरों को इंग्लिश मीडियम का आ, पेपर थमा दिया। तो इससे स्टूडेंट्स में काफ़ी जमकर हंगामा हुआ है, काफ़ी मारपीट भी हुई है पुलिस के थ्रू। जैसे ही स्टूडेंट्स ने ऑब्जेक्शन उठाया, ऑब्वियसली है ऑब्जेक्शन उठाना ही था, क्यों नहीं उठाएंगे जब सालों साल तैयारी कर रहे हैं, इतनी प्रिपरेशन कर रहे हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम होने के बावजूद स्टूडेंट लगे पड़े रहते हैं। तो और जब उनको इस टाइप का रिस्पॉन्स मिलता है, उनका पेपर जो उनको उनकी लैंग्वेज में आना चाहिए वो नहीं आता है, तो उन वो ऑब्जेक्शन उठाते हैं, तो वहाँ पर उनके थ्रू उनके अपोजिशन में कार्यवाही की जाती है, पुलिस के थ्रू पिटाई की जाती है, पेरेंट्स भी वहाँ पर इंक्लूड हो जाते हैं। तो गाइज ऐसा पहला इतिहास पहले इतिहास में कभी नहीं हुआ कि नीट यूजी दो हज़ार जो चौबीस के अंदर हुआ है कि पेपर का डिस्ट्रीब्यूशन ही गलत हो गया हो, ठीक है। अब गाइस सबसे बड़ी बात यह आ रही है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स भी पकड़े गए हैं नीट यूजी 2024 का एग्ज़ाम देते हुए। जो डमी स्टूडेंट्स थे, जो ऑलरेडी एमबीबीएस या मेडिकल स्टूडेंट रहे हैं या मेडिकल स्टूडेंट है, वो डमी स्टूडेंट बैठकर एग्ज़ाम दे रहे हैं। काफ़ी जगह फर्जी स्टूडेंट्स पकड़े गए हैं। और भरतपुर में एक मामला सामने आया है कि अपने भाई की जगह ही स्टूडेंट एग्ज़ाम देते पकड़ा गया है। कुछ जगह दस दस लाख रुपए में डमी स्टूडेंट बैठाए गए हैं, ठीक है, paper leak का मामला भी सामने आ रहा है। तो ये काफ़ी ज़्यादा नीट यूजी 2024 को प्रभावित करने वाला है, क्योंकि वैसे अगर मैं 2024 के पेपर की बात करूँ तो पेपर का जो लेवल था वो ईजी टू मॉडरेट रहा है कंपेयर देन 2023। 23 के अंदर पेपर टफ लेवल का था, लेकिन 2024 में पेपर ईजी है। और जब इस तरह के, के मामले जो है सामने आ रहे हैं, इससे क्या इफेक्ट पड़ेगा कट ऑफ के ऊपर, ये आप सभी को पता है। कट ऑफ अब की बार हाई जाने वाली है। अपने अपने मार्क्स जरूर शेयर कीजिएगा कमेंट बॉक्स के अंदर, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट कीजिएगा। तो गाइस जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.